बात करते हैं BLS international services limited के बारे में। आज के दिन 0.32% के आसपास ये गिरा है। कंपनी काम क्या करती है? ये हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में या हॉस्पिटैलिटी सेक्टर बोल सकते हैं, इसमें काम करती है। हॉस्पिटैलिटी मतलब हॉस्पिटल नहीं होता है, ट्रैवल सर्विसेज वगैरह ये जो है कंपनी प्रोवाइड करती है और बहुत ही रैपिडली ग्रोइंग मार्केट है इसका। आप इसकी हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं, बिजनेस वगैरह पढ़ना चाहते हैं तो इसकी वेबसाइट पर जाके या फिर गूगल में जाके चेक कर सकते हैं। थोड़ा बोरिंग सा है इसलिए मैं बता नहीं रहा, लेकिन इन शॉर्ट मैंने आपको बता दिया कि काम क्या करती है। 8800 का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी काफ़ी ज़्यादा है अपने इंडस्ट्री के पी से। आर ओ सी, आर ओ ई अभी का देखेंगे या 3 साल पुराना देखेंगे, 5 साल पुराना रिटर्न देखेंगे, सब कुछ बहुत ही ज़बरदस्त दिखेगा। डिविडेंड भी थोड़ा बहुत ये कंपनी देती है। कर्जा इनके ऊपर ना के बराबर है। प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन ये ज़बरदस्त होल्डिंग इससे भी ज़्यादा ज़बरदस्त थी, अभी इन्होंने कम किया है। देख सकते हैं जून में इन्होंने लगभग 3% के आसपास अपना स्टेक कम करके 1% एफ आई आई को दिया है और बाकी पब्लिक को दे दिया है। ठीक है, तो ये एक तरह से मुझे नेगेटिव साइड थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा नेगेटिव की तरफ मुझे मतलब आपको प्रेशर नहीं डाल के बोलना है, फिर थोड़े जो नए लोग होंगे वो पैनिक करने लगते हैं। आ, आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि प्रमोटर का स्टेक कम करना तभी नॉर्मल होता है जब वो पूरा का पूरा एफ आई आई या डी I I के पास आ जाए। जब पब्लिक उसमें स्टेक बढ़ा रही होती है तो थोड़ा सा नेगेटिव दिखने लगता है। लेकिन ये बिल्कुल मत भूलना कि अभी भी ये 70% से ज़्यादा का स्टेक होल्ड कर रहे हैं। अभी मैंने नेगेटिव इसलिए इसे बोला क्योंकि इनके जो मेन प्रमोटर है, आप देखेंगे, देखिए इनका जो सबसे मेन प्रमोटर है वो है दिवाकर अग्रवाल, तो इन्होंने अपना स्टेक कम किया है। अब ये बाकी किसी नीचे वालों ने अगर किया होता या किसी अनजान प्रमोटर ने किया होता जिसका नाम यहाँ पे नहीं है तो ये नॉर्मल था, ठीक है, ये उतने टेंशन वाली बात नहीं होती। लेकिन इसके जो मेन प्रमोटर हैं दिवाकर अग्रवाल, उन्होंने अपना स्टेक कम किया है। अब ये रीज़न ये हो सकता है कि इनको पैसों की ज़रूरत हो, शायद इसलिए इन्होंने बेचा हो, लेकिन अगर कंपनी ग्रो करने वाली है तो इस तरह से बड़ी सेलिंग बहुत इम्पैक्ट दे सकती है शेयर के ऊपर। अभी क्वार्टरली रिजल्ट इसका आया नहीं है, सिर्फ मार्च का ही अवेलेबल है। और अगर इसका एनुअल परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो लास्ट 3 साल से आपको ये डबल डबल होता हुआ दिखेगा। देखिए यहाँ पे भी डबल और यहाँ पे भी डबल, ठीक है। इससे पहले कंसिस्टेंसी की थोड़ी कमी थी, लेकिन वो सिर्फ कोविड की वजह से हिले थी। आप देखिए पहले 24, 31, बढ़ा बढ़ा बढ़ा, सिर्फ कोविड के टाइम पे ये कम हुआ। मतलब कि बोल सकते हैं ये कंसिस्टेंटली ग्रोथ देने वाली कंपनी है और इसीलिए आपको C A G R, profit growth, sales growth वगैरह जो है डबल डिजिट में और कभी-कभी ट्रिपल डिजिट में भी देखने को मिल रही है। चार्ट ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, ई पी एस भी ऊपर जाता हुआ दिख रहा है और इसका पी ई अभी थोड़ा मीडियन से ऊपर चल रहा है। तो अगर ये नीचे रहता तो इन्वेस्टमेंट के लिए कॉन्फिडेंस दे देता। अब चलिए इसके चार्ट में, मंथली कैंडल्स के चार्ट में सबसे पहले मैं उन लोगों के लिए बता देता हूँ जिनके पास इसका स्टॉक होल्ड में है। आप बिना डरे इसे 300 या उसके ऊपर तक रख सकते हैं, ठीक है। 300 पे आपको एक थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है, तो इसका आप अलर्ट लगा सकते हो। अब उन लोगों के लिए बात करते हैं जो इसमें एंट्री करना चाहते हैं। तो देखिए, अगर आप इसे ब्रेकआउट स्टॉक मान के आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इसके ऊपर में अगर आपको अच्छा ये दिख रहा है कैंडल तो आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। एक तरह का रिस्क हो जाएगा क्योंकि आरएसआई थोड़ा सा इसका ज़्यादा है, तो ये कब तक ऊपर जाता है पता नहीं, लेकिन आप अगर स्विंग ट्रेडर हो तो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। अब इन केस अगर इसके रिजल्ट्स ख़राब आए किसी भी तरह से और ये अगर नीचे गिरा, जो कि मुझे लगता नहीं है क्यों कि ये गिरेगा, आ, क्यों नहीं गिरेगा वो मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर में। लेकिन अभी मान लो अगर ये इन केस गिर जाता है, रिजल्ट्स ख़राब आते हैं, तो इसको 140 के आसपास में या 140 के नीचे जब ये जाएगा तब थोड़ा सा ये अट्रैक्टिव होगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अभी 140 से ऊपर में ये बहुत थोड़ा रिस्की हो जाएगा, ठीक है। तो एक तरह से देखा जाए तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक शायद नीचे ना आए और ये लेवल आपको ना मिले तो आपसे ये स्टॉक मिस हो जाए, ये एक एजम्पशन है सिर्फ, ओके। अब ये क्यों नहीं गिरेगा? देखिए नहीं गिरने का रीज़न है, ये कैंडल देख रहे हो आप जून वाली, कितनी बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है, इसका रीज़न क्या था? देखिए जून का ये आर्टिकल है, B L S services rose more than five percent during early trading session on Tuesday वगैरह वगैरह। किस लिए? B L S E services नाम की एक इसकी subsidiary visa and immigration services वाली कंपनी है जिसका ये लोग आई पी ओ लेके आ रहे हैं, तो इसके वजह से इनको पैसे बहुत सारे आएंगे। इस चक्कर में जून मंथ में यहाँ पे भर भर के बाइंग हुई थी और उसी की वजह से यहाँ पे जो ये ब्रेकआउट मतलब जो रेसिस्टेंस बन रहा था इसको इसने लगभग लगभग ब्रेक कर दिया है, ओके। तो अभी अगर यहाँ पे कोई बड़ा इन्वेस्टर एंटर करता है तो ये बहुत तेज़ जाता हुआ आपको देखने को मिल सकता है। आज के दिन ये गिरा है, देखते हैं अब आगे भी अगर ये गिरावट कंटिन्यू रहती है तब शायद हमें ये 140 के आसपास आता हुआ मिले। अदरवाइज़ इसमें अगर एक भी बड़ी एंट्री हुई किसी की तो ये बहुत बड़ा कैंडल बनाएगा और फिर उसके बाद सारे इसमें घुसने की कोशिश करने लगेंगे, ठीक है। लेकिन जिनके पास इसका स्टॉक है प्लीज़ डरना नहीं, अगर गिरेगा भी तो डरने वाली कोई बात नहीं है, आपको 300 के लेवल्स मिल जाएंगे कुछ दिनों में, ऐसा मुझे लगता है। और जो लोग सोच रहे हैं मैं जुलाई के लेवल्स बताऊंगा, इसमें नहीं बताऊंगा बॉस, अभी मुझे लगता नहीं है जुलाई में ये इतना नीचे आएगा, ठीक है। 160 के आसपास इसका जुलाई का लेवल है, तो 216 से 160 इतना जल्दी आ जाए ऐसा मुझे नहीं लगता इस स्टॉक में स्पेसिफिकली। तो इसलिए जुलाई के मंथली लेवल्स भूल जाओ। आगे अगर किसी महीने में ये मंथली लेवल के आसपास दिखता है तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अभी के लिए फ़िलहाल जो मैंने 140 का लेवल बताया आप उसका अलर्ट लगा के रख सकते हो, अगर कभी आया तो आपको मालूम चल जाएगा, आप तब बाइंग कर सकते हो, ठीक है। तो BLS international के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।